नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा, आपका Political science adda के इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, हम लोग economics का chapter first the story of village palampur का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं और ये क्वेश्चन आंसर्स ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे मैंने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर दोनों को ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप ज़रूर चेक कर सकते हैं, वहाँ पे मेरे इंस्टाग्राम की और फेसबुक का लिंक है, तो प्लीज़ जाकर आप मुझे वहाँ पर फॉलो करिए। साथ ही साथ अगर आपको इस चैप्टर का नोट्स चाहिए तो आप लोग, अ, इस चैप्टर की प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप क्या करिए जाके प्लेलिस्ट में सबसे फर्स्ट पार्ट को, अ, देखिए, वहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको, अ, मिल जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए नोट्स वहाँ पर अवेलेबल हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है, what do you mean by multiple cropping. तो इसका आंसर है कि when a field is used to grow two or more crops on a same piece of land in the same growing season. यानी कि जब एक फील्ड को, एक खेत को, एक ही खेत को कई सारी फसल एक ही साथ ग्रो की जाती है तो उसी को ही हम कहते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग। यानी एक सीजन के अंदर एक से ज़्यादा फसल को ग्रो करना ही मल्टीपल क्रॉपिंग कहते हैं। दूसरा आता है, who developed the H Y V of wheat. तो इसका आंसर है प्रोफेसर नॉर्मन बो-, बोरलॉग। अगले क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। हमारा क्वेश्चन फोर्थ है, ये कहता है name of the state who first tried out the modern farming methods in India. यानी कौन सा वो स्टेट है जिसने पहली बार, अ, मॉडर्न फार्मिंग के मेथड्स को यूज़ किया था इंडिया के अंदर। तो कौन से स्टेट्स हैं? पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश। अगले क्वेश्चंस की तरफ हम मूव करें तो क्वेश्चन हमारा ये कहता है what is the main economic activity in Palampur. मतलब ऐसी एक्टिविटी बताओ जो पालमपुर के लोग पैसा कमाने के लिए ज़्यादा करते हैं। तो वहाँ पे लोग फार्मिंग या फिर एग्रीकल्चर भी आप लिख सकते हो, फार्मिंग एक्टिविटी, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ पे वो ज़्यादा फोकस थे। अगले हम मूव करते हैं। अब देखो, अब हम लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स को हम पढ़ेंगे। तो क्वेश्चन फर्स्ट क्या कहता है इसके अंदर, what are the main factors of production. तो मेन ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं प्रोडक्शन के? तो लैंड है, लेबर है, कैपिटल एंड ह्यूमन कैपिटल। इसको आपको एक्सप्लेन करना है, दूसरे पेज पर ही आपको मिल जाएगा आ, इसका आंसर। लैंड क्या है, लेबर क्या है, कैपिटल क्या है, ह्यूमन कैपिटल, इन टर्म्स को आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आता है what are the farming and non farming, farming and non farming activities जो पालमपुर के अंदर होती थी। तो फार्मिंग एक्टिविटीज़ क्या है, एग्रीकल्चर है और लाइव स्टॉक है। नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ क्या है, जैसे ट्रांसपोर्ट सर्विसेज हो गया, शॉप कीपिंग हो गया, ट्रेडिंग करना, डेयरी हो गया, कंप्यूटर सेंटर, ये कुछ हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं।
वो कहता है discuss the major steps taken by the government to improve agriculture India, यानी कुछ स्टेप्स बताइए जो गवर्नमेंट ने लिया ताकि जो एग्रीकल्चर है वो इंडिया के अंदर इम्प्रूव हो सके। तो उन्होंने क्या किया, कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स किया उन लोगों ने, फाइव ईयर का प्लान एग्रीकल्चर के लिए के अंदर है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस की पॉलिसी लेकर आए। मिनिमम सपोर्ट प्राइस का अगर थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करूँ तो इसके अंदर क्या होता था, गवर्नमेंट एक रेट तय कर देती थी। जैसे फार्म कोई फसल ग्रो होने वाली, गेहूं की फसल ग्रो होने वाली है तो फार्म जो गवर्नमेंट होती थी वो पहले ही बता देती थी कि अगर आप इस फसल को ग्रो करोगे तो हम इस रेट पे, कम से कम इस रेट पे तो खरीदेंगे ही खरीदेंगे। तो फार्मर देख सकता था कि मेरे को इसमें फ़ायदा होगा या घाटा होगा, तो उस हिसाब से वो काम कर सकता था। सब्सिडी ऑन एग्रीकल्चर, यानी एग्रीकल्चर की चीज़ों के लिए वो सब्सिडी देने लगे, फाइनेंशियल सपोर्ट दिए कि भाई कई दरअसल क्या होता था एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा पैसों की रिक्वायरमेंट होती है, पहले आपको पैसा लगाना पड़ता है फिर फसल बेच के बेचने के बाद पैसा आता है। तो इस वजह से उन, उन लोगों को थोड़ा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी होती थी। तो इस वजह से ग्रामीण बैंक हुआ, किसान क्रेडिट कार्ड की भी उन्होंने व्यवस्था की थी गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन की तरफ मूव करें तो आता है what do you mean by modern farming method, यानी मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स क्या इंपॉर्टेंट है। H H I V of seed farm, यानी एच आई वी जो सीड्स होती हैं उनका यूज़ करना, मशीनरी का यूज़ करना, फर्टिलाइजर्स का यूज़ करना, पेस्टिसाइड्स का यूज़ करना और मॉडर्न या फिर डिफरेंट सोर्स ऑफ इरिगेशन का यूज़ करना, ये कुछ इसका आंसर हो सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम मूव करें तो क्वेश्चन ये कहता है discuss the benefits of the green revolution, यानी ग्रीन रेवोल्यूशन के बेनिफिट क्या हैं। तो सबसे पहला आता है कि एग्रीकल्चर का जो हमारा जो प्रोडक्शन वो बढ़ गया, लोगों के पास और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ उन लोगों के पास बढ़ गई, उन लोगों के पास और जॉब मिलने लगी। साथ ही साथ क्या हुआ कि strengthening the linkages between agriculture और इंडस्ट्री, तो कहीं ना कहीं ग्रीन रेवोल्यूशन का ये फ़ायदा हुआ कि जो हमारी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है उसका बेस जो है और मजबूत होने लगा। अगला आ, आ, आता है कि जो फार्मर्स है अब वो मार्केट ओरिएंटेड हो गए। मार्केट ओरिएंटेड का मतलब कि पहले दरअसल क्या होता था कि लोग आ, इतनी फसल ग्रो नहीं हो पाती थी कि वो मार्केट में बेच सके, लेकिन अब फार्मर्स क्या करते हैं कि वो मार्केट के हिसाब से फसल को ग्रो करते हैं। अगर मार्केट में वीट की डिमांड ज़्यादा है तो वीट की ग्रो करते हैं, अगर राइस की डिमांड ज़्यादा है तो वो राइस को ग्रो करते हैं, वो इस हिसाब से देख कर वो काम करते हैं। अगले क्वेश्चन को अगर हम देखें तो ये कहता है describe the weakness of green revolution. Most important ये भी है कि ग्रीन रेवोल्यूशन का वीकनेस क्या है। पहली चीज़ क्या होता है कि जो सॉइल की फर्टिलिटी होती है वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि इसके अंदर मॉडर्न मशीनरी का यूज़ किया जाता है, ट्यूबवेल्स का यूज़ किया जाता है, तो ज़मीन का सारा पानी ऊपर ले आया जाता है, तो इस वजह से जो वाटर टेबल है वो हमारा गिर रहा है। रीजनल डिस्पैरिटीज़ होती है। रीजनल डिस्पैरिटीज़ का मतलब कि ग्रीन रेवोल्यूशन का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ यूपी यूपी में हुआ, हरियाणा में हुआ है, पंजाब में हुआ है। लेकिन अगर हम साउथ के स्टेट्स देखें तो वहाँ पर उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ है। साथ ही साथ क्या होता है, widen the disparity in income, साथ ही साथ इनकम में भी हमें बहुत ज़्यादा डिस्पैरिटी देखने को मिलता है, क्योंकि जो मॉडर्न फार्मिंग का जो यूज़ करता है उसके पास इनकम आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन मॉडर्न फार्मिंग ना बहुत ही ज़्यादा पैसे खर्चीली है, उसके लिए आपको उस उसके इनपुट्स को ख़रीदने के लिए, उसको पूरी तरीके से करने के लिए आपके पास पैसा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन गरीब लोगों के पास तो पैसा होता नहीं है, तो लोग कैसे कर पाएंगे? इस वजह से इनकम में भी डिस्पैरिटी देखने को मिलती है, मतलब डिफरेंस देखने को हमें मिलता है। इंटरपर्सनल इनक्वालिटीज़ भी हमें देखने को मिलती है इसके अंदर। अगला आता है no response for small and marginal farmers. बिल्कुल नो रिस्पॉन्स इस वजह से क्योंकि भाई जो छोटे फार्मर्स है वो इक्विपमेंट्स को नहीं खरीद सकते, मॉडर्न फार्मिंग के जो मेथड्स है उसको यूज़ नहीं कर सकते। उम्मीद है आप लोगों को ये जो क्वेश्चन आंसर मैंने समझाया है वो समझ में आया। आप इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आप लोग कभी जैसे खाली बैठे हो फ़ोन चलाते हो तो इन क्वेश्चन आंसर्स को देख के याद भी आप लोग कर सकते हो। आखिरकार आप लोग मार्क्स तो अच्छा गेन करना ही चाहते होगे। तो और भी मैंने चैप्टर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस बना रखी है, आप उन प्लेलिस्ट में जाकर चेक करिए। हमारे सब्सक्राइब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी हमारे इस चैनल के बारे में बताइए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.